Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Bodal chemicals की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। और गाइस यहाँ पे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक अपडेट आया इसके यूनिट वन, यूनिट थ्री, यूनिट फोर, जो कि वतवाट जी I D C Ahmedabad Gujarat में है, और इसके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ के एक्टिविटीज़ को के प्रोडक्शन जो है उसको परमानेंटली स्टॉप कर दिया गया, करने का डिसाइड कर चुकी है कंपनी। और इसको लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया, ड्यू टू टेक्नोलॉजिकल चेंजेस ये प्लांट सब कोई लॉन्गर इकोनॉमिकली वायबल नहीं था, इसलिए गाइस इसको बंद कर दिया गया है। ऑपरेटिंग कैपेसिटी जो है बहुत ही लो हो गया इस प्लांट्स का लास्ट सेवरल ईयर्स के लिए, जो मतलब कि लो हो गया था और हो चुका है। इसलिए गाइस कंपनी को जो है सो ऑलरेडी इंक्रीज किया कैपेसिटी को, डी बॉटलनेकिंग को के द्वारा कैपेसिटी इंक्रीज किया डाई इंटरमीडिएट के लिए यूनिट सिक्स और यूनिट सेवन में। और इसका भी मतलब कि कोई मेजर प्रोडक्शन अभी लॉस नहीं हुआ है कंपनी को, इसको लेकर अपडेट आया है। तो इसको जो ओवरऑल एफिशिएंसी जो है इंप्रूव किया जाएगा फिक्स्ड ओवरहेड्स के रिडक्शन के कारण। तो गाइज यहाँ पे लेकर अपडेट आया है इसको लेकर। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर, और पहले गाइज हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर मिलियंस में दिए गए हैं। इनकम की बात करें गाइज तो कंपनी का जो इनकम जनरेट किया है इस बार का two three hundred ninety nine crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थ्री हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया लगभग, सॉरी ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया। और एक्सपेंसेस हुआ फोर हंड्रेड वन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फोर्टी वन करोड़ का, मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में three hundred eighty eight point eight crore का। एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेट यहाँ पे लॉस है टू करोड़ का लॉस है। पिछले क्वार्टर में वन पॉइंट नाइन करोड़ का प्रॉफिट है और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में फोर पॉइंट फाइव करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। वहीं अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट है टू करोड़ का, पिछले क्वार्टर में नाइन्टी सेवन लैक्स का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में टू पॉइंट एट करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस की बात की जाए तो six zero point one six rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। फिनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है fourteen hundred nineteen point four crore का, पिछले क्वार्टर में fifteen hundred eighty five point eight crore का। इनकम में डाउन है, लेकिन एक्सपेंस कंपनी का हुआ है fourteen hundred fourteen point six crore का, ट्वेंटी थ्री में फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी फाइव करोड़ का एक्सपेंस भी डिक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट फोर पॉइंट सेवन करोड़ का, ट्वेंटी थ्री में फिफ्टी पॉइंट एट करोड़ का डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट सिक्स पॉइंट फोर करोड़ का, ट्वेंटी थ्री में थर्टी एट करोड़ का डाउन देखने को मिल रही है। E P S zero point five one rupees का ट्वेंटी थ्री से डाउन और लगभग सिक्स टाइम्स डाउन होता हुआ नजर आ रही है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए, यहाँ पे स्टैंड कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखा जाए तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। भले क्वार्टर ऑन क्वार्टर की इनकम में और प्रॉफिट इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर के सिर्फ इनकम इंक्रीज था, लेकिन प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से क्रैश किया है। अगर हम इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है three hundred ninety six point six crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फोर्टी वन पॉइंट नाइन करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थ्री हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस कंपनी का three hundred eighty nine point six crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फोर्टी करोड़ का, मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में three hundred eighty nine point four crore का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा, ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा, वो इसके कारण प्रॉफिट डाउन है।
और यहाँ पे जो प्रॉफिट है नेट प्रॉफिट 4.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 72 लैक्स का, मार्च 23 क्वार्टर में 2 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है सेवन टाइम्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। EPS zero point three nine rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो कंपनी का जो रिजल्ट आएगा इसको कोई खास रिजल्ट पेश नहीं किया, एवरेज देखने को मिला, भले इनकम इंक्रीज किया लेकिन प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट है। लेकिन गाइस फिर भी कंपनी के शेयर में इंक्रीज किया। रीजन क्या है कि एक तो इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है, इसके कारण प्रॉफिट में बहुत अच्छी इंक्रीज किया, इसी का एक बहुत बड़ा रीजन है इसके प्रॉफिट इंक्रीज करने का। और दूसरा रीजन क्या है गाइस कि जो आ, इसका जो मतलब कि आ, जो इसको लेकर प्रोडक्शन कैपेसिटी को लेकर जो अपडेट आया है ना, इसके भी एक बहुत बड़ा रीजन है इसमें अपडेट आने का, इसके ग्रोथ होने का। वहीं अगर शेयर की बात करें सेवेंटी सेवन परसेंट का प्रॉफिट दिया, फाइव पॉइंट टू परसेंट का प्रॉफिट है, सिर्फ थ्री वन मंथ में वन थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट का लॉस और एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया था गाइस ट्वेंटी सेकंड मई को सेवेंटी टू रुपीज़ पे, और उसके बाद सिक्स मंथ्स में फोर पॉइंट वन परसेंट का प्रॉफिट। और गाइस कंपनी बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है, इसलिए अब यहाँ पे अगर हम एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो आप थोड़ा वेट कीजिए, क्योंकि करेक्शन होने दीजिए, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा अप ट्रेंड में देखने को मिला है, एटलीस्ट सेवेंटी फाइव के नीचे आने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.